तो भई आज हम आप लोग को Town Hall 12 से Town Hall 15 तक एक ऐसा बेस देंगे एनिमी टीम उस बेस को अटक कहने से पहले दो बार सोचेगा इस बेस को अटक करू तो कैसे करू तो भई चलो विनादर के सुरू करते हैं तो भाई पहले आता है टाउन होल 12 और आप यह जो बेस दिख रहे हो ना वाई टाउन होल 12 के लिए ओन अप दब वेस्ट बेस है और यह बेस आप को एर और ग्राउंड अटक के लिए बहुत ही अच्छा डिफिंस देगा अगर एनिमी टीम इगोल के साइड से अटक करेंगे ना तो उस साइड बहुत सारे कालेक्टर है और बेराक्स भी है इसलिए आर्मी का चांस है इधर उधर भटक जनेगा और अगर एनिमी टिम टाउन होल के साइड से अटक करेगा तो उस साइड बहुत सारे ER माइन है hidden डिसलवी है तो एनिमी टिम इस बेस को अटक करेंगे तो ज़्यादा तर चंद से है कि अटक फेल हो जाएंगे अगर अब टाउन होल फेल पे हो और especially मैं इस बेस को यूज करता हूँ और ये बेस 2-3 डिफेंस दे देता है मेरे हिसाब से ये बेस बहुत ही वडिया है और भाई आप कौन सा टाउन होल पे हो जोरूर कमेंड में बताना क्यूंकि मुझे भी जानना है आप कौन सा टाउन होल पे हो अभी तो भाई, next base है, Town Hall 14, और आप ये जो base देख रहो ना, specially मैं इस base को OR और CW के लिए use करता हूँ, और इस base से मुझे 1-2 defense मिल जाता है, क्योंकि 1 side Town Hall है, और 1 side Eagle artillery है, तो इसलिए इस base में AR attack और ground attack करना थोड़ा tough है, अगर आप Town Hall 14 पे हो, तो आप जरूर ये base को use कर सकते हो, तो बहुत बहुत ही tough है, और अगर enemy team AR attack करेगा Town Hall के side से, तो उस side hidden tesla है, giant bomb है, और king, queen, सब कुछ है, और AR sweeper भी है, इसलिए Town Hall side से कोई enemy attack करेगा, तो ज़्यादातर chance है 1 star होनेगा, और Town Hall 15 में मैं specially ये base को use करता हूँ, अगर अब Town Hall 15 हो, तो आप बिनाडर ये base को use कर सकते हो, तो भाई आज ये था Town Hall 12 से Town Hall 15 था top 4 base, आपको ये वीडियो कैसे लगा जरूर कमेड में बताना, और वीडियो अच्छा लगा तो भाई एक like जरूर कर देना, मैं मिलता हूँ next वीडियो में, तो तब तक के लिए बाई बाई